नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं प्राची पाराशर। हमारे खास कार्यक्रम Kahani Kursi Ki में आज हम बात करेंगे बीजेपी के मिशन इक्यावन परसेंट की। बीजेपी मिशन 24 का फाइनल रोडमैप तैयार कर चुकी है। दो दिन की हाई लेवल बैठक में टारगेट तय हो चुका है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बैठक के पहले दिन 300 मिनट तक बैठक ली। पार्टी नेताओं को रोडमैप समझाया और 24 के चुनाव में टारगेट दिया इक्यावन फीसद वोट हासिल करने का। मोदी ने जो टारगेट दिया है उसका साफ मतलब है कि बीजेपी 400 प्लस सीटें हासिल करने के लिए मैदान में उतर रही है। अगले दो घंटे में हम आपको इस टारगेट को डिकोड करके बताएंगे, एक एक राज्य के हिसाब से पूरा गणित समझाएंगे। कहां बीजेपी के लिए टारगेट अचीव करना आसान है, कहां मुश्किल है, कहां बीजेपी पहले से ही इस आंकड़े को अचीव कर चुकी है, ये भी बताएंगे। लेकिन पहले आपको समझाएंगे कि pm modi ने जो टारगेट दिया है उसे इंप्लीमेंट कैसे करना है, इसे आज नेताओं को amit shah समझाएंगे। ये टारगेट भले ही अब रखा गया है, लेकिन इसकी तैयारी बीजेपी टॉप लीडरशिप ने बहुत पहले से शुरू कर दी थी। विधानसभाओं में सीएम का नया फेस लाना हो, सांसदों को चुनाव लड़ाना हो या फिर लाभार्थी वर्ग को वोट बैंक में तब्दील करना हो, बीजेपी अपने अब तक की इन्हीं कोशिशों को पहले वोट शेयर और फिर सीटों में तब्दील करने के एक्शन प्लान पर काम कर रही है और इसी एक्शन प्लान पर चर्चा भी हो रही है, मैराथन बैठक चल रही है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सांसदों से मुखातिब होकर उन्हें इक्यावन फीसद के वोट शेयर का टारगेट दे चुके हैं। अब ये कैसे अचीव होगा, किन राज्यों में बीजेपी को मुश्किल है, किन राज्यों में बीजेपी के लिए आसानी है, इस पर चर्चा करेंगे। खास मेहमान मेरे साथ स्टूडियो में हैं राहुल महाजन, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बहुत स्वागत है सर आपका। हर्षवर्धन त्रिपाठी जी वरिष्ठ पत्रकार, आपका भी बहुत स्वागत है। और समीर चौगांवकर हैं वरिष्ठ पत्रकार, आपका भी बहुत स्वागत है। तो चर्चा की शुरुआत करें उससे पहले आपको ये बता देते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल सांसदों को ये मंत्र दिया है या ये टारगेट दिया है, तो उसके साथ ही साथ ये भी बताया गया है कि इस टारगेट को अचीव कैसे करना है। आज गृह मंत्री amit shah बातचीत करेंगे, बताएंगे, रणनीति बताएंगे कि ग्राउंड पर इसे कैसे अचीव करना है। मोदी ने जो टारगेट इक्यावन फीसद का रखा है, ऐसा नहीं है कि ये मुमकिन नहीं है, ये संभव नहीं है। भारतीय लोकतंत्र के इतिहास में ऐसा पहले भी हो चुका है, जब उन्नीस सौ चौरासी के चुनाव में राजीव गांधी चार सौ चार सीटें जीत कर आए थे, बाद में सीटों का आंकड़ा बढ़कर चार सौ उन्नीस तक पहुंच गया था। हालांकि इस बड़ी जीत के पीछे इंदिरा गांधी की हत्या के बाद उपजे सहानुभूति वोटों को माना जाता है, लेकिन उस वक्त के चुनाव परिणाम से आप मोदी के टारगेट इक्यावन फीसद वोट के मायने को समझ सकते हैं, क्योंकि उन्नीस सौ चौरासी के चुनाव में बीजेपी ने उनचास फीसद, कांग्रेस ने उनचास फीसद जो वोट शेयर है वो हासिल किया था। अब बीजेपी इक्यावन फीसद लेकर चल रही है। बड़ी बात यह है कि इक्यावन फीसद का जो वोट शेयर है आखिर ये हासिल होगा कैसे, क्योंकि दो हज़ार उन्नीस के चुनावों में जो वोट शेयर था बीजेपी का वो सैंतीस फीसद था। अब कैसे इसमें इतना इजाफा बीजेपी करने जा रही है, इसी पर आइए करते हैं चर्चा। हमारे साथ मेहमान तो बने हुए हैं। हर्षवर्धन जी, इक्यावन फीसद एक बड़ा टारगेट रखा गया है, इसे बीजेपी कैसे अचीव करेगी, किन बातों को लेकर बीजेपी कॉन्फिडेंस में है?
देखिए, मुझे लगता है कि अगर सरकार की योजनाओं के लिहाज से देखेंगे तो जिसको बार बार भारतीय जनता पार्टी कहती है कि हमारा एक लाभार्थी वर्ग तैयार हो रहा है, जिसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ओबीसी कार्ड के जवाब में कहते हैं कि भाई जो गरीब है, युवा, किसान, महिलाएँ हैं, चार अलग अलग वर्ण, जातियाँ, जो भी आप कह लीजिए। लेकिन इसको अगर हम जमीन पर देखें तो थोड़ा ज्यादा आसानी से समझ में आएगा। जैसे उदाहरण के लिए 2014 में उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने इकहत्तर प्लस दो तिहत्तर सीटें जीती। अब ये अकल्पनीय था। क्यों अकल्पनीय था? उत्तर प्रदेश में अगर आप सहारनपुर से शुरू करते हैं और गोरखपुर तक जाते हैं, यानी अगर इस तरफ से चलें, उत्तराखंड ऊपर की तरफ से जाएं और फिर नीचे तराई की तरफ जाएं, नेपाल से लगी सीट, सीमा गोरखपुर तक जाएं, तो 30-40 प्रतिशत मुस्लिम मतदाताओं वाली सीटों से शुरू होता है और फिर अवध में कुछ सीटें कम होती हैं, फिर जाके आजमगढ़ में बढ़ती हैं। लेकिन ओवरऑल अगर कहें तो ऐसी करीब 20 सीटें हैं जहां मुस्लिम मतदाता 20 से लेकर 40 प्रतिशत मत है उसका, जहां वो तय कर लेता है उसी के पास वो सीट चली जाती है। तो भारतीय जनता पार्टी के लिए जो कहा जाता था ना कि 60 सीटों पर लड़ते हैं, 30 सीटों पर लड़ाई में रहते हैं और 15 से 20 सीटें जीत पाते हैं, यह भाजपा के लिए कहा जाता था उत्तर प्रदेश में। और उसमें कहा जाता था आप कितना जीत सकते हैं, अकेले आप 30 प्रतिशत जीतेंगे, 32 प्रतिशत जीतेंगे। उस भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया? उस भारतीय जनता पार्टी ने 2014 से जो बदला, तो जहां जहां मुस्लिम मतदाता 30 से 40 प्रतिशत है उन सीटों को भाजपा ने जीत लिया। इसका सीधा सा मतलब हुआ कि जो हिंदू मतदाता है लगभग उनका 60 से 70 और 75 प्रतिशत तक मत उन सीटों पर मिल रहा है, नंबर एक। नंबर दो ये कि जिन सीटों पर हिंदू, मतलब इसको कहें कि सामने मुस्लिम मतदाता उस तरह से साइजेबल नहीं है, वहां भी वो मतदाता कह रहा है कि हमारी first priority Bharatiya Janata party है। तो एक तो lack of alternative national party, यानी दूसरी राष्ट्रीय राजनीति करने वाली पार्टी का विकल्प न होने से भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा वोट बैंक मिलता है। नरेंद्र मोदी 10 प्रतिशत का मतदान हर जितनी संसदीय क्षेत्र है उसमें बढ़ाते हैं। जो ये स्कीम्स है उसमें कोई भेदभाव नहीं है, उस स्कीम्स के जरिए उन वर्गों में पहुंचते हैं जिनको सामाजिक न्याय कहकर जो जाति के आधार पर पार्टियां बनी हैं उन्होंने ले लिया था। और जो आखिरी कि जब मुसलमान सामने होगा और उसके साथ हिंदू बढ़कर चला जाएगा तो भाजपा जैसी पार्टियों का तो भविष्य नहीं होगा, वो भी चेंज हो गया। अब उत्तर प्रदेश में आप देखें तो करीब 20 से अधिक ऐसी सीटें हैं जहां 2 लाख से अधिक मत से भारतीय जनता पार्टी जीत जाती है। मध्य प्रदेश के अभी के विधानसभा चुनाव में 160 से ज्यादा सीटें जब वो जीतती है तो उसमें बहुतायत सीटों पर उसका अंतर वो सबसे ज्यादा हो जाता है। और जो आ, मतलब हम अंतर के लिहाज से कहें तो जो कहा जाता है ना कि इक्यावन प्रतिशत तो उनचास प्रतिशत से अधिक मत मध्य प्रदेश में उसने हासिल कर लिया। कई सीटों पर उसके प्रत्याशियों को 60 प्रतिशत तक मत मिलता है। इसका मतलब ये कि बीजेपी के सामने विकल्प नहीं है। अगर भारतीय जनता पार्टी अपनी इन चारों जो मैंने चारों बिंदु गिनाए इस पर मजबूती से काम करती है तो उसको 50 प्रतिशत मत मिल सकता है, यह असंभव नहीं है।
तेरह फ़ीसद का इजाफा राहुल जी करना है, क्योंकि सैंतीस फ़ीसद वोट शेयर 2019 में बीजेपी हासिल कर चुकी है। कैसा मार्जिनल शिफ्ट हुआ था वोटर्स का, तमाम जातियों का बीजेपी की तरफ़, ये 2019 के चुनावों ने बता दिया। अभी जो तेरह फ़ीसद का आंकड़ा बीजेपी और जुटाने की कोशिश कर रही है, ये उम्मीद बीजेपी को कहाँ से है, किन वर्गों से सबसे ज़्यादा है जो उसके साथ जुड़ सकते हैं?
देखिए, इसको दूसरी तरह से आंकड़ों से समझते हैं। देखिए 2014 में अगर हम देखें तो 50 फ़ीसदी से ज़्यादा वोटों से लगभग बीजेपी जो है 136 सीटें जीती थी। अब अब 2019 में आ जाते हैं तो वो 224 सीटें 50 फ़ीसदी के आ, आ, मतलब वोट शेयर से जीती। ये माना जाता है जो हमारा first past the post system है भारतीय राजनीति में चुनावों का, उसमें ये माना जाता है कि अगर कोई 50 फ़ीसदी से ज़्यादा वोट से जीतता है कैंडिडेट तो वो कैंडिडेट के लिए वोट किया जा रहा होता है, यानी लोग जो है उस कैंडिडेट को पसंद करते हैं और उसके लिए वोट करते हैं। लेकिन अगर अगले चुनावों में ये कोई पार्टी की सीटें बढ़ जाएँ जिसमें 50 फ़ीसदी से ज़्यादा वोट ज़्यादा कैंडिडेट्स को मिले हो तो वो पार्टी को माना जाता है। यानी ये माना जाता है कि वोट जो है पार्टी या फिर उसके नेता को दिया गया है। तो ये तो साफ है, इस आंकड़ों से इतना तो साफ होता है कि बीजेपी जो है उसमें प्रधानमंत्री का चेहरा जब भी आता है, जब भी नरेंद्र मोदी जो है चुनाव में अपने चेहरे के साथ जाते हैं तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा वोट दिया जाता है, लोग उनको पसंद करते हैं, उसके कारण बीजेपी का वोट शेयर बढ़ता है। अब बात आती है, ये आपने जो कहा कि वोट कैसे बढ़ेगा, तो बहुत सारे राज्य हैं जहां पर संभावनाएं हैं। महाराष्ट्र जैसा राज्य है जहां पर संभावनाएं हैं, बाकी जो है पश्चिम बंगाल जैसा राज्य है जहां पे बीजेपी के लिए संभावनाएं हैं, और बाकी सब बहुत सारे राष्ट्र, मैं ऐसे बहुत सारे आपको राज्य गिना सकता हूँ, उड़ीसा गिना सकता हूँ, बाकी सब जहां पर बीजेपी के लिए अभी भी वोट शेयर बढ़ाने की संभावना है, वो ज़्यादा वोट शेयर अपना कर सकता है। तो ऐसे में ये कहना कि बीजेपी ऐसा नहीं कर सकती है, ये जो है कहना गलत होगा। बीजेपी ऐसा कर सकती है। उसने 2014 से 2019 के चुनाव में जिस तरह से बढ़ोतरी करके दिखाया वो संभव है। अब बात आती है कि बाकी जो इस वक्त समीकरण बन रहे हैं उसके कारण क्या होगा। जैसे तमिलनाडु में जो समीकरण हमने देखा, या फिर हम बिहार का, मैं दो तीन एग्जाम्पल दूंगा आपको, बिहार की बात करेंगे हम, तमिलनाडु की बात करेंगे या बाकी राज्यों की बात करेंगे, महाराष्ट्र की भी बात करेंगे। देखिए, जब भी बीजेपी शिवसेना के साथ महाराष्ट्र में लड़ी तो उसका उसको फायदा हुआ, उस गठबंधन का उसको फायदा हुआ। बिहार में जब वो नीतीश कुमार के साथ लड़ी तो तब भी आप वोट शेयर आंकड़े और सीटों का अगर आंकलन करेंगे तब भी उसका वोट शेयर और सीटें जो है बेहतर हुई हैं। इसी तरह से बाकी राज्यों में भी अगर हम देखें कि हम विपक्ष की बात कर लेते हैं, तमिलनाडु में जब डीएमके, कांग्रेस, लेफ्ट पार्टीज ये साथ आके लड़े तो उनको उस गठबंधन का फायदा हुआ। उसमें भी अगर आप वोट शेयर और सब देखेंगे तो उसका फायदा होगा। इस वक्त बिहार जैसे राज्य में, महाराष्ट्र जैसे राज्य में बीजेपी का वो गठबंधन नहीं दिखाई देता जो कि पिछले चुनावों में दिखाई दे रहा था। तो ऐसे में मुझे लगता है वहां पर बीजेपी को काम करने की जरूरत है, अगर वो जो आंकड़ा उसने अपने लिए लक्ष्य रखा है वहां तक पहुंचने की जरूरत है।
देखिए, और इसी पर लगातार चर्चा भी चल रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल सेशन ले चुके हैं, आज गृहमंत्री को बातचीत करनी है। गृहमंत्री आज जीत का मंत्र देंगे। देवेंद्र पाराशर हमारे पॉलिटिकल एडिटर भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। देवेंद्र, अंदर क्या बातचीत चल रही है? कल पीएम जब पहुंचे तो इक्यावन फीसद वोट शेयर का टारगेट तो रख दिया गया, लेकिन उसे अचीव कैसे करना है, कैसे कॉन्फिडेंस को बूस्टअप करना है, इसका ध्यान बीजेपी कैसे रख रही है?
और देखिए, सबसे बड़ी चीज़ और सबसे बड़ा भरोसा जो बीजेपी का है 2024 लोकसभा चुनाव के लिहाज से और जिसके इर्द गिर्द पूरे कैंपेन को बुना जाएगा वो मोदी गारंटी है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बार बार हर एक बैठक में इसी बात पर जोर दे रहे हैं कि पूरे संगठन को विकसित भारत संकल्प यात्रा जो कि सरकार का कार्यक्रम है उसमें संगठन को इन्वॉल्व इस रूप में होना है कि जो भी संभावित लाभार्थी किसी योजना विशेष के हो सकते हैं, जो छूटे छूट गए हैं, उनको आपको लेकर आना है उन लोगों तक। पहली बात तो ये। दूसरी चीज़ कि पार्टी का जो कॉल सेंटर है वो उन लाभार्थियों के साथ लगातार संपर्क में रह रहा है ताकि उनको ये बता सके कि हाँ, ये केंद्र सरकार की योजना है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की योजना है, जिसका फ़ायदा आपको मिल रहा है। ये दो चीज़ें ऐसी हैं जिसके इर्द गिर्द बीजेपी की पूरी रणनीति 2024 की बुनी जा रही है और इसके सहारे उस वोट बैंक तक जो कि अब तक बीजेपी से अछूता है, बीजेपी का रीच आउट जहां पर नहीं हो पाया है, वहां तक पहुंचना है। कल भी बैठक में pm modi ने यही कहा था कि आपको हर एक व्यक्ति का विश्वास जीतना है और वो विश्वास जीतने के लिए बहुत ज़रूरी है कि संगठन वहां तक जाए, उस व्यक्ति तक, और केंद्र की जो योजनाएं हैं या बीजेपी के राज्य सरकारें हैं तो उसकी भी अगर कोई योजना हो तो उसका फ़ायदा उन्हें दिलाया जाए, जिससे उनको यह भरोसा हो उस व्यक्ति विशेष को कि बीजेपी की सरकार उनकी मुसीबतों का ध्यान रख रही है, उनकी समस्याओं के निदान के लिए प्रयासरत है। और इसके अलावा अगर आप बात करें तो इसके अलावा बाकी सारी चीज़ें जिसकी हम लोग चर्चा करते हैं वो सब इसके ऊपर रखी जा रही है। जो कोर इशू है वो इन्हीं दोनों के मुद्दों के इर्द गिर्द बीजेपी पूरी रणनीति बुन रही है। और जहाँ पे वोट शेयर के हिसाब से अगर बात करें तो जहाँ पर सीटों में बढ़ोतरी की उम्मीद बीजेपी कर रही है, उसमें तेलंगाना से उम्मीद कर रही है कि पिछली बार के चार के आंकड़े इस बार हो सकता है डबल या उससे भी ज़्यादा हो, ऐसा बीजेपी उम्मीद कर रही है। दूसरी तरफ नॉर्थ ईस्ट में पाँच छः सीट, पाँच छः सीटों के ज़्यादा की उम्मीद कर रही है। बंगाल में बीजेपी चार से पाँच सीटों की ज़्यादा की उम्मीद कर रही है। उड़ीसा में उसको ऐसा लगता है कि इस बार के चुनाव में पिछली बार की तुलना में आंकड़े थोड़े ज़्यादा बढ़ेंगे।
हम्म।
इसके अलावा हिंदी हार्टलैंड में जो जो सीटें छूटी हैं, जिन्हें ऑलरेडी कमज़ोर सीटों पर चुना रखा गया था, उस पर भी पार्टी पूरा फोकस कर रही है। तो कुल मिलाकर स्ट्रेटजी ये दिख रही है कि अपनी जो मजबूत सीटें हैं, जो मजबूत गढ़ है, वहाँ पर आपको अच्छा करना ही है। जहाँ पर आप कमज़ोर हैं उसमें भी पिछले पाँच सालों में मेहनत किया गया है, वहाँ पार्टी को उम्मीद है कि 2024 में अच्छा रिजल्ट देखने को मिल सकता है। प्राची?
बिल्कुल, और इसी के मुताबिक बीजेपी अपनी आगे की स्ट्रैटेजी को तय कर रही है। समीर जी, मैं आपके पास आऊं उससे पहले एक आंकड़ा दिखा देती हूं कि बीजेपी को सबसे ज्यादा जो वोट है वो उत्तर भारत से मिलता है। जिन सीटों पर बीजेपी को 50 परसेंट से भी ज्यादा वोट मिले उनमें यूपी की 40, गुजरात की 26, एमपी की 25, राजस्थान की 23, कर्नाटक की 22, महाराष्ट्र की 15, बिहार की 14 और हरियाणा की 9 सीटें शामिल हैं। इनके अलावा छोटे राज्यों की कई सीटों पर भी बीजेपी को 50 परसेंट से ज्यादा वोट मिले थे। इन राज्यों में बीजेपी अब और ज्यादा वोट हासिल करने की रणनीति बना रही है। इन राज्यों से बीजेपी और ज्यादा गेन करने की कोशिश कर रही है। अब इक्यावन परसेंट वोट पाने का टारगेट कैसे अचीव होगा, कुछ और तथ्य हैं जो आपके सामने रख देती हूं। 2019 के आंकड़े ये बताते हैं कि पूरे 15 राज्यों में बीजेपी का वोट शेयर 50 परसेंट से ज्यादा है। यानी इन 15 राज्यों की 343 सीटों पर बीजेपी को राहुल तो क्या पूरा indi alliance भी नहीं हरा सकता है। बीजेपी फिलहाल ये मानकर चल रही है। बीजेपी को अकेले दम पर कितनी सीटें मिल सकती हैं, इसके भी तथ्य आपके सामने रखते हैं। दक्षिण के छह राज्यों को अगर छोड़ दिया जाए तो 2019 में बाकी के राज्यों की 413 लोकसभा सीटों में से बीजेपी को अकेले अपने दम पर दो सौ चौहत्तर सीटें मिली। यानी अगर मोदी इसे 24 में मेंटेन करते हैं तो भी बीजेपी की दो सौ चौहत्तर सीटें कहीं नहीं जा रही हैं। यानी बहुमत का आंकड़ा तो कहीं नहीं जा रहा है, लेकिन इसमें इजाफा बीजेपी कितना करेगी ये जरूर देखने वाली बात है। तो क्या समीर जी, जो 15 राज्य हम बता रहे हैं जहां पर वोट फीसद जो है वो 50 फीसद से ज्यादा रहा है या मार्जिन 50 फीसद से ज्यादा रहा है कैंडिडेट्स के जीतने का, इन 15 राज्यों से बीजेपी को सबसे ज्यादा उम्मीद है?
निश्चित रूप से, और ये बीजेपी का सबसे स्ट्रांग होल्ड है, जहां बीजेपी को भरोसा है कि जो 2019 में उन्होंने इन राज्यों में जो प्रदर्शन किया था 16 राज्यों में 50 परसेंट से ज़्यादा का वोट बैंक लाने का, वही कंटिन्यू 2024 में भारतीय जनता पार्टी करने वाली है। लेकिन ये तो ठीक है, लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ी चुनौती भी है। अगर भारतीय जनता पार्टी ये मानकर चल रही है कि 51 परसेंट वोट लाना है तो 14 परसेंट वोट चाहिए। अगर 50 परसेंट ही मान लेते हैं तो 13 परसेंट वोट बैंक भारतीय जनता पार्टी को एक्स्ट्रा लाना है। यहाँ भारतीय जनता पार्टी सिर्फ भारतीय जनता पार्टी की बात कर रही है, एनडीए गठबंधन की बात नहीं कर रही है। तो ऐसे में क्या भारतीय जनता पार्टी तेरह परसेंट वोट बढ़ा पाएगी? नामुमकिन नहीं है, लेकिन बहुत आसान भी नहीं होगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के सामने दो बड़े स्टेट है जहां से भारतीय जनता पार्टी को पिछला प्रदर्शन बरकरार रखने की चुनौती होगी। एक तो बिहार है जहां पर नीतीश और लालू मिल गए, तो क्या भारतीय जनता पार्टी वहां पर उनके मिलने के बाद भी वहां इतना बेहतर प्रदर्शन कर पाएगी? इसके अलावा एक महाराष्ट्र बड़ा प्रदेश है जहां पर भारतीय जनता पार्टी क्या शिवसेना, उद्धव गुट, कांग्रेस और शरद पवार के मिलने के बाद इतना बेहतर प्रदर्शन कर पाएगी कि वहां पर फिर अड़तालीस में से 25 या 26 सीटें जीत सके और ज़्यादा वोट परसेंट ला सके। तो मुझे लग रहा है असंभव नहीं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की एक बड़ी चुनौती होगी। और नॉर्थ ईस्ट में अगर आप देखेंगे तो नॉर्थ ईस्ट के आठ राज्यों से 25 लोकसभा सीटें आती है, भारतीय जनता पार्टी ने 15 सीटें वहां से जीती है। तो भारतीय जनता पार्टी का टारगेट इस बार वहां पर कि 20 सीटें जीती जाए। मुझे लग रहा है भारतीय जनता पार्टी की सीटें जरूर बढ़ेंगी, लेकिन 50 परसेंट वोट बैंक भारतीय जनता पार्टी अगर लेती है तो भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी दलों का भी वोट परसेंटेज बढ़ेगा। तो मुझे लग रहा है कि 60 परसेंट अगर भारतीय जनता इंडिया इंडिया गठबंधन के पास जाता है तो क्या विपक्ष 40 परसेंट वोट बैंक के अंदर सिमट जाएगा?
हम्म।
इसके लिए भारतीय जनता पार्टी को एक तो केंद्र की जो योजना है और राज्य की योजना है वो जनता तक पहुंचाना है, लाभार्थी का एक बड़ा वोट बैंक तैयार करना पड़ेगा जो ऑलरेडी भारतीय जनता पार्टी के पास है और वो पूरा भारतीय जनता पार्टी को वोट दे। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी के सामने सबसे बड़ी चुनौती वोट प्रतिशत बढ़ाने की होगी। जब भारतीय जनता पार्टी अपने कैडर का जो मोदी के समर्थक है, भारतीय जनता पार्टी के समर्थक है, जो उनके लाभार्थी है, उनका 100 परसेंट वोट करवा सकेगी और सबका वोट हो पाएगा, तब भारतीय जनता पार्टी इस बात की उम्मीद कर सकती है कि वो 50 परसेंट के आसपास पहुंच सकती है।
हम्म।
मुझे ऐसा लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी की एक कोशिश है कि इक्यावन परसेंट का टारगेट लेके चलेंगे तो हम 45 परसेंट वोट हासिल कर लेंगे और इंडिया गठबंधन 50 परसेंट वोट पे चला जाएगा, तो भारतीय जनता पार्टी की सीटें जो है वो 303 से बढ़ के साढ़े तीन सौ के ऊपर निकल जाएंगी। उसी टारगेट को लेकर प्रधानमंत्री मोदी चल रहे हैं। उत्तर भारत में भारतीय जनता पार्टी को कोई चुनौती नहीं है, जो पिछली बार प्रदर्शन था वह निश्चित रूप से बरकरार होगा, एक दो सीटें और बढ़ सकती है। भारतीय जनता पार्टी का टारगेट नॉर्थ ईस्ट भी है, बंगाल भी अठारह से ज़्यादा सीटें जीतने का टारगेट है, फिर उड़ीसा उनके पास है। इसके अलावा बिहार में उनको अपने प्रदर्शन को बराबर बरकरार रखने की चुनौती होगी।
हम्म।
इसके अलावा दक्षिण में भारतीय जनता पार्टी कैसा प्रदर्शन करती है, अब वहाँ पर कर्नाटका में कांग्रेस की सरकार है, तो क्या अट्ठाईस अट्ठाईस से पच्चीस सीटें फिर जीतना होगी? मुझे लग रहा है जो भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, क्योंकि जेडीएस भारतीय जनता पार्टी के साथ एनडीए गठबंधन में आ गया है।
जी।
तेलंगाना में भारतीय जनता पार्टी ने भले ही चुनाव हारी है, कांग्रेस की सरकार बनी हो, तीन से मुझे लग रहा है सांसदों की संख्या पाँच से छः।
देखिए, आप स्टेट वाइज चर्चा कर रहे हैं समीर जी, तो स्टेट वाइज आंकड़े रखना शुरू कर देते हैं और राज्यवार बता देते हैं कि बीजेपी के लिए कहां कितनी संभावनाएं हैं। अभी 224 ऐसी सीट हैं जहां 50 प्रतिशत से ज्यादा वोट उनके कैंडिडेट्स ने पाया, 100 ऐसी हैं जहां 40 फीसद है, कुल मिलाकर 324 हो रहा है ये आंकड़ा। अब छिहत्तर सीट बीजेपी कहां से और प्लस करेगी, ये बड़ा सवाल है। अगर आप चौबीस की रेस में यूपी का जनादेश देखेंगे या यूपी में बीजेपी की मजबूती को देखेंगे तो आपको दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनावों के नतीजों को समझना होगा। बीजेपी को बासठ सीट यहां पर हासिल हुई, जो वोट शेयर था वो उनचास दशमलव पांच छह फीसद रहा, जबकि बीएसपी 10 सीटें जीतने में कामयाब रही थी। बीएसपी का जो वोट शेयर था वो उन्नीस दशमलव नौ दो छह फ़ीसद रहा था। समाजवादी पार्टी की अगर आप बात करेंगे तो पाँच सीटें यहाँ पर समाजवादी पार्टी सिर्फ़ जीत पाई थी और वोट प्रतिशत सत्रह दशमलव नौ छह फ़ीसद रहा था। जबकि कांग्रेस की बात करेंगे तो सिर्फ़ एक सीट यानी रायबरेली सिर्फ़ कांग्रेस जीत पाई थी और वोट शेयर छह दशमलव तीन एक फ़ीसद रहा था। यहाँ जान लेना यह भी ज़रूरी है कि 2019 के चुनावों में समाजवादी पार्टी, बसपा, इन दोनों का गठबंधन था। ये दोनों साथ मिलकर चुनाव लड़े थे और उस वक्त भी बीजेपी ने कमाल का प्रदर्शन करते हुए आ, कमाल की सीटें जीती थी और वोट शेयर में भी इजाफा किया था। जहाँ मोदी और कांग्रेस की सीधी टक्कर है वहाँ क्या होगा उस पर भी चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले जब हम यूपी की बात कर रहे हैं हर्षवर्धन जी, तो वो चौदह सीटें जहाँ बीजेपी 2019 में हार गई थी, जहाँ पश्चिमी उत्तर प्रदेश की भी सीटें हैं, पूर्वांचल की भी कुछ सीटें हैं, वहाँ बीजेपी अपना कैसे रिवाइवल करेगी?
देखिए, मुझे लगता है कि उन सीटों का समीकरण तो अलग से करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि 2014 उसके सामने है, 14 में वो सीटें वो जीत चुकी है। यानी एक तरह से कहें तो भाजपा के लिए बड़ी चुनौती वो सात सीटें थी। उन सात सीटों की बात करें तो आजमगढ़, रामपुर और अमेठी, उन सीटों का तोड़ वो निकाल चुकी। यानी अगर 2019 और उसके बाद जो अभी 2023 तक के उपचुनाव हुए, इनको हम देखें तो उनके जो कहें कि रास्ते निकल आए। लेकिन अब वो रास्ते कैसे निकले हैं? क्या रामपुर में फिर से उस तरह की स्थिति बनेगी कि वो अपना प्रत्याशी चुनाव जिता ले जाएँ? क्या आजमगढ़ में मान लीजिए उस समय शाह आलम खड़ा हो गया, गुड्डू जमाली, उसने वोट ले लिए। असली बात यह है कि क्या बहुजन समाज पार्टी उस गठजोड़ का हिस्सा बनेगी? अगर बन गई तो फिर वो चौदह सीटें भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ना टफ नट टू क्रैक, तो वो वाली स्थिति हो जाएगी। अगर वो नहीं बनता है तो वो चौदह सीटें नहीं, भारतीय जनता पार्टी के लिए आखिरी वाली सात सीटें, उस पर उसकी नजर होगी। और मैं ये कह रहा हूँ कि रायबरेली भी इस बार भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत मुश्किल होगी और कांग्रेस के लिए बहुत आसान होगी, ऐसा मैं नहीं मानता हूँ। जो सबसे बड़ी बात है कि जब वो इक्यावन प्रतिशत की बात कर रहे हैं तो उनके सामाजिक समीकरण में हर जाति वर्ग है। आप जब कहते हैं, बात सोची, मैं अभी खबर पढ़ते हुए आ रहा था, जब Kahani Kursi Ki लिए थोड़ी तैयारी भी करनी पड़ती है ना भाई, तो उसमें हमने देखा कि कांग्रेस के लोगों को पंचायतें कह रही कि घुसने नहीं देंगे। अब सोचिए, जो न तीन में न तेरह में कांग्रेस बेचारी कहाँ है उत्तर प्रदेश में, लेकिन उत्तर प्रदेश में जो खाप हैं, जो धनखड़ साहब से संबंधित हैं, वो कह रहे हैं घुसने नहीं देंगे। तो कोई कह रहा है पचास गांवों में नहीं घुसने देंगे, कोई कह रहा है साठ गांवों में नहीं घुसने देंगे। एक तरह से कहें तो जो, जिसको हम कहते हैं कि जो पॉजिटिव कुछ होना चाहिए विपक्ष के लिए, चुनाव आते आते एक के बाद एक निगेटिव हो रहा है। फिर क्या है, अब डॉक्टर मोहन यादव बन गए, अब यादव वोट बैंक वो समाजवादी पार्टी को लगता है कुछ भी हो जाए भैया यादव कहीं नहीं जाने वाले, अखिलेश यादव के साथ रहेंगे। लेकिन मुझे लगता है वो भी स्थिति बदली है। एक बड़ा वर्ग है जिसको लगता है कि अच्छा हम क्यों न भाजपा को वोट दें, हमको बार बार मुस्लिम यादव समीकरण कह दिया जाता है, हमारा नुकसान क्या। और एक बड़ी मैं रोचक बात बताता हूं, इसका अध्ययन करना चाहिए। मैं तो कहूंगा कि कुछ लोग अगर इस पर रिपोर्ट कर सकें, कहीं भी यादवों को न तो थाने से लेकर जो जितने पद हैं उनसे हटाया गया, यादवों के खिलाफ कोई जिसको हम कहते हैं ना कि प्रतिक्रिया वाली कार्रवाई कि हम चलो अब तुम्हारे खिलाफ पॉलिटिकल वेंडेटा चलाएँगे, कुछ नहीं किया गया। यहाँ तक कि अखिलेश यादव, शिवपाल यादव, रामगोपाल यादव या उनके परिवार के किसी भी व्यक्ति के खिलाफ क्या आपने भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कोई गंभीर आरोप लगाते हुए, कोई जाँच होते हुए, किसी मामले में उनको जेल जाते हुए ऐसा देखा क्या, या कार्रवाई भी होता देखा क्या? इसको यादव मतदाता रिलेट कर रहा है। और जब मध्य प्रदेश में एक यादव मुख्यमंत्री उनको दिखेगा तो आप अगर देखें तो भाजपा कई फ्रंट पर काम कर रही है। और एक और रोचक बात उसमें शामिल करता हूं, अब जैसे उत्तर प्रदेश में बहुत सी ऐसी सीटें हैं, एक बड़े नेता हैं, वो राष्ट्रीय पदाधिकारी भी हैं, Amit shah के बड़े नजदीकी हैं, उनको अपनी सीट पर बहुत काम करते हुए देखा जा रहा है, खुद प्रधानमंत्री का आशीर्वाद प्राप्त है, लेकिन Amit shah के अपने सर्वे में लगता है कि वो सीट शायद उनके लिए कमजोर हो जाए सामाजिक समीकरण के।
हम्म। ठीक।
तो Amit shah कह रहे हैं कि भाई आप ये दो सीटें हैं, यहां से लड़ जाइए, यहां हम सामाजिक समीकरण दुरुस्त वाला कोई और आदमी लड़ाएंगे।
हम्म।
अब इतनी तैयारी जहां भाजपा कर रही है, कांग्रेस के नेता, विपक्षी नेता वो तो अभी यही सोच रहे हैं कि बैठेंगे, सीट चुनेंगे, प्रत्याशी चुनेंगे, तब ना समीकरण तैयार होगा। तो मुश्किल तो यहां है ना, इसलिए भाजपा बहुत आगे दिखती है।
राहुल जी, इंडिया अलायंस की चर्चा हुई है तो यहाँ कांग्रेस और समाजवादी पार्टी तो मिलकर लड़ेंगे ही उत्तर प्रदेश में। अब कितने सीटों पर समझौता होगा, कौन सी सीट पर कौन सा चेहरा आगे होगा, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन जो गढ़ समाजवादी पार्टी के हैं, मुरादाबाद, संभल, हालांकि मैनपुरी, ये जो गढ़ हैं, इनमें बीजेपी क्या सेंधमारी कर पाएगी? क्या बीजेपी दाखिल होने में कामयाब हो पा रही है?
देखिए, मैं इसको इस तरह से देखता हूँ, मैं दो तीन फिर आपको आंकड़े देता हूँ कि जब 2000 हम 224 सीटों की बात करते हैं जिसमें 50 फीसदी से ज़्यादा वोट मिले थे, उन सीटों का एक और एनालिसिस ये है कि अगर बाकी सारे दल, इंडिपेंडेंट, जो गैर भाजपा दल थे और नोटा, इन सारे वोटों को भी मिला लिया जाए तो भी भाजपा ये सीटें जीत जाती। अगर ऐसा होता कि वो ज़्यादा हो रहे हैं तब तो कुछ शंका होती, लेकिन तब भी ये 224 सीटें जीत जाती। तो इसका मतलब भाजपा इन 224 सीटों पे बहुत मतलब बहुत मजबूत है। अब बात आती है कि उत्तर प्रदेश की खास तौर से, मैं उसको उस तरह से लेता हूँ। दो हज़ार चौदह के चुनावों में 17 सीटें ऐसी थी जिस पर पचास फीसदी से ज़्यादा वोट बीजेपी ने हासिल किए। 219 में ये 40 हो गई थी। तो इसका मतलब किस तरह से बीजेपी के फेवर में वोट जाता है, और ऐसे जब वोटिंग हो रही होती है तो और प्रधानमंत्री के लिए अगर वोटिंग उनके नाम पर इस बार हुई और उन्हीं को देखते हुए सिर्फ वोट हुए और कोई फैक्टर नहीं रहा, तो ये कोई आ, मना नहीं कर सकता कि फिर वो एक लहर होगी, उसमें कौन किस कौन कहाँ पे जो है मजबूत है ये इरेलीवेंट हो जाएगा, फिर वो सीधा वोट उस तरह से पड़ेगा। अब बात करते हैं क्या गठबंधन का कोई फ़ायदा होगा। देखिए, हमने ये देखा है कि मायावती और समाजवादी पार्टी अगर एक साथ आते हैं तो उसका फ़ायदा होता है। मायावती ने 10 सीटें उत्तर प्रदेश में जीत ली थी पिछली बार, और उससे पहले के अगर हम चुनाव देखें तो उसमें वो ज़ीरो, 2014 में कोई सीट नहीं मिली थी उन्हें। तो ऐसे में फ़ायदा होगा। अब ये फ़ायदा देखिए, जहाँ पे हम ये कहते हैं कि बीजेपी ने अपना जो ये 50 फीसदी से ज़्यादा वोट शेयर की सीटें बढ़ाई हैं और उनको 2014 से 2019 में बढ़ाया, वहाँ पे विपक्षी दलों ने भी बढ़ाया। 60 कुछ सीट्स पे वो 50 फीसदी वोटों पे थे और 117 पे ऐसे ये कुछ आंकड़ा है वहाँ पे पहुँच गए थे। तो उन्होंने भी अपनी सीटें डबल की थी जहाँ पर उनको 50 फीसदी से ज़्यादा वोट पड़े थे। ऐसे में अगर गठबंधन, जैसे समीर जी कह रहे थे, गठबंधन अगर बिहार में विपक्षी दलों का होता है, इसी तरह से महाराष्ट्र में होता है, इसी तरह से उत्तर प्रदेश में अगर तीनों दल जो हैं, मैं ये कह रहा हूँ कि बीजे बीएसपी, एसपी, कांग्रेस और एक आध और दल ये साथ में आके चुनाव लड़ते हैं, तो ये राह आसान नहीं होगी। अगर बीजेपी ये सोचती है कि बहुत आसानी से ये जो दल जो हैं उनको बीट कर पाएगी, तो ऐसा दिखाई नहीं देता। इन राज्यों में उसको मशक्कत करनी पड़ेगी, उसे मेहनत करनी पड़ेगी, अब जो उन्होंने लक्ष्य रखा उसे पाने के लिए। ये आप मान के चलिए कि 2024 के चुनावों में एडवांटेज बीजेपी बिल्कुल साफ दिखाई देता है। ये बिल्कुल साफ दिखाई देता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार भी प्रधानमंत्री होने जा रहे हैं। लेकिन अगर इस तरह का गठबंधन जो है वो बन जाता है, देखिए अभी भी उसमें बहुत सारी दरारें दिखाई देती हैं, उसमें दिखाई देता है नीतीश कुमार की पार्टी से क्या बयान आता है, फिर राहुल गांधी नीतीश कुमार को मनाने के लिए बात करते हैं, फिर अलग अलग चीज़ें जो हो रही हैं इस वक्त। और समाजवादी पार्टी कहती है अगर आप बीएसपी को लेके आएंगे तो हम गठबंधन से अलग चले जाएंगे। तो अगर इस तरह की चीज़ें रही तो फिर कोई इस गठबंधन का भविष्य नहीं है। लेकिन अगर ये सारे गठबंधन अपनी सीटों का बंटवारे को सही ढंग से कर पाए तो बीजेपी के लिए एक चुनौती जरूर दिखेगी।
इसमें एक चीज और जोड़ता हूं मैं कि उत्तर प्रदेश में इस बार भारतीय जनता पार्टी का सबसे बड़ा फेवर राम मंदिर भी एक जाने वाला है। बाईस जनवरी को राम मंदिर का होने के बाद मुझे लग रहा है कि एक बड़ा मौका रहेगा जो उत्तर भारत के अंदर मोदीमय और राममय होने वाला है पूरा माहौल, तो ये भी एक भारतीय जनता पार्टी के बड़े फेवर में जाएगा वोट बैंक में। तो इस स्थिति में भारतीय जनता पार्टी को उत्तर, उत्तर प्रदेश में और उत्तर भारत में रोकना मुझे लग रहा है विपक्ष के लिए लगभग नामुमकिन होगा।
ठीक है देवेंद्र, अब भारतीय जनता पार्टी का अपना खुद का असेसमेंट क्या कह रहा है उत्तर प्रदेश को लेकर, खासकर जो 14 सीटें 2019 में मुश्किल साबित हुई थी, कितनी सीटें प्लस में मान के चल रही है बीजेपी?
और पार्टी की तो ये तैयारी इस रूप में हो रही है कि 80 की 80 सीटों के लिए आप माहौल बनाएं, खासतौर पर तब जब ये समझ में आ रहा है कि बीएसपी का अभी तक का जो संकेत है वो उस गठबंधन में नहीं जा रही है। और उस लिहाज से अगर बीएसपी अलग लड़ती है तो समझा जा सकता है कि पिछली बार जो चुनौती मिली थी बीजेपी को, जितनी भी चुनौती, वो इस बार भी नहीं रहेगी। और उस लिहाज से पार्टी उत्तर प्रदेश की सभी सीटों पर बहुत सीरियसली ये विचार कर रही है। और ऑलरेडी जिन जिन सीटों पर पार्टी पिछला चुनाव हारी थी उन सीटों की जिम्मेदारी पार्टी के एक महासचिव को ऑलरेडी दे दी गई थी और उस पर वो लगातार काम कर रहे हैं। हमारे सोर्सेज ये बताते हैं कि उस पर कैंडिडेट भी फाइनल किया जा चुका है कि किस कास्ट का कौन सा व्यक्ति उन सीटों पे जहां पर पार्टी हारी है उसमें कौन सा उम्मीदवार होगा। उनका अनाउंसमेंट भी बाकी उम्मीदवारों की तुलना में पहले करने की तैयारी है, जनवरी के आखिरी सप्ताह या फरवरी के पहले सप्ताह में। तो उत्तर प्रदेश को लेकर बीजेपी की स्ट्रेटजी उसी प्रकार से दिख रही है जैसा कि गुजरात में सभी सीटों पर बीजेपी का फोकस रहा है हमेशा से लोकसभा चुनाव के लिए, और रिजल्ट भी वैसा ही रहा है।
हम्म।
इस बार उत्तर प्रदेश वैसा नजर आ रहा है बीजेपी की तैयारी के लिहाज से।
बिल्कुल, तो उत्तर प्रदेश को गुजरात बना पाएगी या नहीं बना पाएगी बीजेपी, ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन इजाफा यहाँ से बीजेपी जरूर कर सकती है अपनी सीटों में। आगे वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, लेकिन ब्रेक के उस पार हम आपको बताएंगे गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में बीजेपी की सिचुएशन क्या है, बीजेपी आज के लिहाज से कितनी सीटों को प्लस कर सकती है, बीजेपी अपने बहुमत के आंकड़े में कितने और सीटों को ला सकती है, इस पर आगे करेंगे चर्चा। एक छोटा सा ब्रेक, चल लौटेंगे।